नमस्कार दोस्तों, मैं प्रशांत एक बार फिर से अभिनव क्लासेस के ऑनलाइन यूट्यूब पर आपका हार्दिक अभिनंदन और स्वागत करता हूँ। आज हम मैथ्स का एक नया यूनिक, सही है, और एक बिल्कुल अलग कॉन्सेप्ट लेके आए हैं, जिससे आप ज़्यादा भी नहीं है तो 40 से 50 परसेंट क्वेश्चंस के जो टाइप हैं आपके अर्थमेटिक के, वो आप सोल्व कर पाओगे। क्या है वो, क्या नहीं है, उससे पहले एक बात करो। अभी जो महीना चल रहा है वो चल रहा है सावन का महीना, सही है, बाबा महादेव, हर हर महादेव, सही है कि नहीं। अब यहाँ पर सावन में आप लोगों ने देखा होगा कांवड़ लेके कई लोग आते रहते हैं, सही है, आपने देखा होगा रोड पे, ठीक है, घूमते रहते हैं, जो आते हैं जल लेके आते हैं, अपने घर के मंदिर में रखते हैं, ठीक है। कांवड़ का थोड़ा सा कॉन्सेप्ट आप यहाँ पे मैंने यूज करा है, क्या है वो थोड़ी देर समझना, उसके बाद में अपन पाँच सात दस क्वेश्चन जितने भी हैं वो सोल्व करने की ट्राई करेंगे। देखो समझो सबके सब, अगर यहाँ पे आप बात करो कि यहाँ पे ये जो कांवड़ है, सही है, लकड़ी है कांवड़ की, उस कांवड़ की लकड़ी की बात करोगे तो देखो यहाँ पे मटकी लगी होती है, यहाँ पर मटकी लगी होती है, होती है कि नहीं होती, ठीक है। और कहीं ना कहीं बीच में से आगे पीछे से लकड़ी को जो कांवड़ लेके आता है, दोनों ये जो मटकियां हैं इनमें पानी भरकर लाता है, वो ये पक पकड़ के लाता है। पकड़ने का मतलब क्या हो गया समझना आप सबके सब, कि यहाँ पर अगर मैं ये कहूँ कि इस मटकी में जो पानी है उसका वैल्यू है, उसकी मात्रा है पाँच लीटर, और इसमें भी कितना है पाँच लीटर, ठीक है। तो सिंपल सी बात हो गई <clears throat> कि जो आपकी लकड़ी है अगर उसको मैं बीच में से पकड़ लूं, बीच में से जस्ट मिड में से पकड़ लोगे तो आपके कंधे पर बिल्कुल भी जोर नहीं आएगा, सही है कि नहीं। पाँच लीटर वेट आगे है, पाँच लीटर वेट पीछे है, सही है कि नहीं, सिंपल सी बात हो गई। अच्छा, अब इसी में यदि थोड़ा सा और मैं इसको एक्सप्लेन करना चाहूँ कि अगर मान लो वेट सेम नहीं है, वेट बराबर नहीं है, तब क्या होगा। देखो यहाँ पर जो वेट है वो बोल दिया मानो आठ लीटर है, और यहाँ पर वेट बोल दिया मानो मैंने पाँच लीटर है, तब क्या होगा। अगर आपने बीच में से लकड़ी को पकड़ लिया तो ये जो पूरा आपका सिस्टम है ये आ, मतलब पाँच लीटर और ये कितना हो गया आठ लीटर, बीच में से जैसे ही आपने पकड़ा आपका जो लकड़ी का हिस्सा है वो आगे वाला वो ऐसे टर्न हो जाएगा, आगे की तरफ झुक जाएगा, सही है। तो इसके लिए क्या है, देखो ये आप मैथ्स में कैसे इसको मैं एक्सप्लेन करूंगा वो ध्यान दो, सही है। कि यहाँ पर दो बातें हो गई कि अगर यहाँ पर वेट डब्ल्यू है और यहाँ भी वेट डब्ल्यू है, सही है, समझना सबके सब, बिल्कुल ही अच्छा यूनिक और एक छोटा सा कॉन्सेप्ट है जिससे बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व होते हैं। अगर वेट बराबर है दोनों हिस्सों पर तो आप कहाँ से पकड़ोगे, बीच में से पकड़ोगे। इसका मतलब ये डिस्टेंस, ये वाली दूरी और ये वाली दूरी बराबर आएगी कि नहीं आएगी, सही है। एक बात तो ये ध्यान रखनी है आपको। दूसरी क्या है वो ध्यान दो, अगर आपका वेट अलग अलग हो गया कि यहाँ पर जो वेट है वो है आपका डब्ल्यू वन और यहाँ पर जो वेट है वो कितना है डब्ल्यू टू। अब यदि आप इन वेट की बात करते हो कि यहाँ पर अब मैंने बोल दिया कि डब्ल्यू वन बराबर नहीं है डब्ल्यू टू के, कि अगर वेट बराबर नहीं है तो मैं कहाँ से पकड़ूंगा। अभी मैंने बताया आपको जहाँ वेट ज़्यादा होगा वहाँ से पकड़ोगे। मान लो ये W2 का मान W1 से ज़्यादा है, यहाँ पर जो भार है वो यहाँ वाले भार से ज़्यादा है तो इसके पास से पकड़ोगे आप लोग, ठीक है। यहाँ वाला भार यदि ज़्यादा है इस वाले भार से तो आप यहाँ से पकड़ोगे, ठीक। तो मैं कहने का मतलब ये हो गया कि अगर आप बात कर रहे हो कि यहाँ वेट ज़्यादा है तो इसके पास से पकड़ोगे, मतलब ये जो पॉइंट पी है आपका, सही है कि नहीं, इसकी डिस्टेंस की बात करो, दूरी की बात करो, तो देखो ये वाली दूरी कम हो गई कि आपका वेट ज़्यादा हो गया तो ये जो दूरी है वो क्या हो गई, कम हो गई। अच्छा, यहाँ पर वेट कम था तो ये वाली दूरी ज़्यादा हो गई। कहने का मतलब मैथमेटिक्स की लैंग्वेज में कुछ आप ये कह सकते हो यहाँ पर कि अगर आपका वेट यहाँ W1 है, यहाँ पर वेट क्या है, W2 है, और आपका W1 बराबर है W2 के, सही है। तो फर्स्ट कंडीशन में मैं ये कह सकता हूँ ये जो आपकी डिस्टेंस D1 है और ये डिस्टेंस D2 है, ये पॉइंट P है, तो आप बोल सकते हो कि W1 अगर बराबर है W2 के, दोनों वेट बराबर हैं, तब क्या हो जाएगा आपका जो डिस्टेंस है वो क्या हो जाएगी, बराबर हो जाएगी। जितनी दूरी ये रहेगी उतनी ही दूरी आपकी ये रहेगी। पहली बात तो ये ध्यान में रखनी है। दूसरी देखो बच्चों यहाँ पर बहुत ही सिंपल सी बात, दूसरी जो आपको ध्यान में रखनी है वो क्या है, देखो ध्यान दो। इसी में अगर मैं ये कह दूं कि यहाँ पर जो वेट है वो तो कितना है W1, यहाँ पर वेट है वो कितना है आपका W2, और ये वाली जो डिस्टेंस है that is D1, और ये वाली जो डिस्टेंस है वो क्या है मेरे पास D2। Again ये पॉइंट P है और ये W1 आपका W2 के बराबर नहीं है आपके पास, सही है कि नहीं। इतनी देर क्या था आपके पास W1 का वैल्यू, यहाँ वेट था, यहाँ वेट था, दोनों बराबर थे, दूरी बराबर कर दिया आप लोगों ने। दूसरी बात क्या है आपकी, अगर W1 W2 के बराबर नहीं है तो एक फिजिक्स के कॉन्सेप्ट से ये चीज़ हुई है डेवलप, क्या है देखो कि आपका W1, ये शायद दिखेगा नहीं है आपका, ठीक है, यही देखो आप, या ब्लैक ले लेते हैं, देखो यहाँ W1 D1 का वैल्यू किसके बराबर हो जाएगा W2 D2 के, सही है। यहाँ से अगर आप रेशियो निकालो वेट का, भार का यदि आपको रेशियो निकालना है तो जो कितना आएगा D1 by D2 आएगा, सही, सॉरी कितना हो जाएगा ये D2 by D1, यहाँ पे आपने W1 by W2 लिया है। तो अब एक बात ध्यान दो, यहाँ थोड़ी सी सीखना बच्चों, बहुत ही देखो अच्छा सिंपल सा, सही है कि नहीं, और एक छोटा सा कॉन्सेप्ट है ये कि यहाँ वेट कितना है, वेट का ratio W1 W2 है, ठीक है। अभी मैंने क्या बताया था, इसका भार ज्यादा होगा तो आप इसके पास से पकड़ोगे, मतलब भार ज्यादा इस पॉइंट की दूरी कम, भार कम इस पॉइंट की दूरी ज्यादा। वही चीज यहां पर है, W1 by W2 D2 by D1 आ गया। कहने का मतलब कि भार का जो रेशियो है <clears throat> वो दूरी के रेशियो के उल्टा आ गया कि नहीं आ गया। मैं कह सकता हूं अगर आपके पास भार का अनुपात W1 W2 है, सही है कि नहीं, तो अच्छा मुझे यदि दूरी का डिस्टेंस का यदि मुझे रेशियो निकालना है तो इसी का जस्ट रिवर्ट कर सकता हूं क्या मैं, W2 W1 होगा। वापस देख लो कि यहां पर भार ज्यादा दूरी कम, और यहां पर भार कम ये दूरी ज्यादा, सही है। और थोड़ा सा एक चीज और मैं बता दूं, देखो यहां पर अगर एक सिंपल सा क्वेश्चन लेके अगर मैं इसको सोल्व करूं, देखो ध्यान देना, बहुत ही अच्छा ठीक है, देखो आप लोग, अगर मैं बोलेगी यहाँ पे दस संख्याओं का औसत, सिंपल सा क्वेश्चन लेते हैं, देखो अपन, दस संख्याओं का औसत 49 है, सही है, उनचास है, average of ten numbers is 49। उसमें से अगर बोलूं मैं प्रथम पाँच संख्याओं का औसत, प्रथम पाँच संख्याओं का आपका जो औसत है वो मैं कुछ बोल दिया आपका यहाँ पर 42, सही है कि नहीं? तो अंतिम पाँच संख्याओं का औसत क्या है, ठीक है। अब ये क्वेश्चन अगर आप रेगुलर मेथड से सोल्व करेंगे, सही है कि नहीं? रेगुलर मेथड का मतलब औसत का जो बेसिक फॉर्मूला होता है कि राशियों का योग बटा राशियों की संख्या, अंतिम पाँच संख्या का औसत, सही है कि नहीं? तो आपको थोड़ा टाइम लगना है, थोड़ी आपकी कैलकुलेशन होनी है, ठीक है। अभी आपने जो सीखा है वो ध्यान दो सबके सब। अब ऐसे क्वेश्चंस को सोल्व करते टाइम जो आपको बात दिमाग में रखनी है वो क्या है, पहली बात देखो क्या है, दस संख्याओं का औसत है कितना, उनचास, सही है। सभी आपके पास सभी दस संख्याएँ थी, उनका औसत कितना दिया हुआ है, उनचास, ठीक है। समझना देखो सबके सब। अब पाँच संख्या, इन दस में से कितनी संख्याएँ, पाँच संख्याएँ, उनका औसत उनचास से कम है, वो कितना लिखा हुआ है आपके पास, बयालीस। अब मुझे अगली पाँच का औसत निकालना है, सही है कि नहीं, या अंतिम पाँच का औसत निकालना है, तो वो देखो कितना सिंपल है, ये चीज सुनना सबके सब। उनचास सभी संख्याओं का औसत है, उसमें से पाँच संख्याओं का औसत कितना है, बयालीस। तो एक बात हमेशा दिमाग में रखना आप लोग, सभी संख्याओं का औसत उनचास है, उसमें से कुछ संख्याओं का औसत कितना है, बयालीस, उनचास से कम है। तो जितनी भी संख्याएँ बच गई उन सब का औसत हंड्रेड परसेंट उनचास से क्या आएगा, ज्यादा आएगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर आपका उनचास से ज्यादा आएगा, वो आएगा कितना, उसके लिए ध्यान दो, सही है कि नहीं। देखो यहाँ पर वापस पढ़ लो क्वेश्चन को, आपकी दस संख्याओं का जो एवरेज है, औसत है, वो कितना दिया हुआ देखो उनचास, ठीक है। तो आप बीच में यहां देखो, अगर मैं इसी को अभी जो आपने कॉन्सेप्ट पढ़ा उससे थोड़ा रिलेट करूँ तो क्या कर पाओगे, देखो ध्यान दो, दस संख्याओं का औसत उनचास है, तो सभी संख्याओं का औसत लिख दिया यहाँ पे उनचास बीच में, सही है। कितनी संख्याएँ हैं ये, दस संख्या, ठीक है। यहां पर स्टार्टिंग में कितना दिया हुआ है, पाँच संख्या, इन पाँच संख्याओं का जो औसत है वो देखो कितना है, पाँच संख्याओं का औसत दिया हुआ है मैंने आपको बयालीस, ठीक है। ये अभी मैंने क्वेश्चन उतारा है, अब पढ़ो देखो सबके सब, यहाँ कितनी संख्याएँ, पाँच संख्याएँ, दस संख्याएँ सभी का औसत, और मुझे अगली पाँच संख्या या अंतिम पाँच संख्या का औसत पूछा है, एवरेज पूछा है। तो देखो यहाँ यहाँ जितनी संख्याएँ हैं उतनी संख्याएँ यहाँ पर है कि नहीं है। तो मैं ये कह सकता हूँ कि यहाँ पर जो वेट है उतना ही वेट यहाँ पर है कि नहीं है। यहाँ पर पाँच संख्याओं का भार है, यहाँ पर पाँच संख्याओं का भार है। तो देखो अब कितना सिंपल हो गया ये। यहाँ से यहाँ तक की जो दूरी होगी क्या वही दूरी ये आएगी कि नहीं आएगी बताओ? क्यों आएगी? अभी मैंने बताया था कि आप कांवड़ को बीच में से पकड़ लोगे तो यहाँ पे जितना वेट है उतना ही यहाँ पे होगा कि नहीं होगा, सही है कि नहीं? तो देखो ध्यान दो, बयालीस और उनचास के बीच का जो डिफरेंस है क्या वो सात हो गया क्या आपका? <clears throat> दिख रहा है इंदिरा वापस देखो 42 और 49, यहाँ तो संख्या तो एज ए वेट हो गया, नंबर है वो क्या हो गया भार के रूप में आपने यूज कर लिया, सही है कि नहीं? और जो एवरेज था, जो औसत दिया हुआ था, वो आपका दूरी का काम करने लग गई। तो बयालीस और उनचास के बीच की दूरी कितनी हो गई सात। तो क्या ये आगे वाली दूरी भी सात ही आएगी कि नहीं आएगी? तो उनचास में सात जोड़ोगे तो आपका आंसर कितना हो जाएगा छप्पन। तो अब देखो कितना सिंपल, सही है, बिना कोई कैलकुलेशन के अगर आप रेगुलर मेथड से इस क्वेश्चन को सोल्व करते तो देखो आपको क्या करना पड़ता, आपको ये करना पड़ता, सबसे पहले आप 10 को उनचास से मल्टीप्लाई करते, पहली कैलकुलेशन। दूसरी क्या होती, पाँच को आप बयालीस से मल्टीप्लाई करते, सेकंड कैलकुलेशन। उसके बाद में इसके मल्टीप्लीकेशन 490 में से, सही है, यहाँ पर देखो पाँच चौक भी पाँच दस सही है, ये कितना हो जाएगा आपके पास 210 इसमें घटाते, उसके बाद में पाँच का डिवाइड करते, आपकी कैलकुलेशन लंबी हो जाती। यहाँ पर बिना पेन चलाए आंसर आ रहा है कि 10 का आंसर कितना है, 10 का औसत कितना है उनचास, उनचास से कितना कम है बयालीस है, तो सात कम है, तो सात इधर ज्यादा कर दिया, सही है, सीधा सीधा क्वेश्चन का आपका आंसर आ गया, ठीक है। अब थोड़ा सा मैं यहाँ से बैक जाके कुछ सेलेक्टेड क्वेश्चन है इसी कॉन्सेप्ट पे, उनको सोल्व करने की ट्राई करते हैं, थोड़ा ध्यान देना भाई, ठीक है। ये जो कॉन्सेप्ट मैंने बताया कि डिस्टेंस बराबर होगी तो आपकी दूरी बराबर होगी, डिस्टेंस सही है कि नहीं, सॉरी डिस्टेंस बराबर होगी तो आपका वेट बराबर होगा, या रिवर्ट बोलूँ मैं कि वेट बराबर है तो दूरी भी क्या हो जाएगी बराबर। लेकिन अगर ऐसा नहीं होता है, वेट बराबर नहीं होता है तो दूरी का जो अनुपात है वो वेट का विलोम अनुपात आएगा, सही है कि नहीं, उल्टा आएगा, सीधी सी बात यह है, ठीक है। अब ध्यान देना सबके सब, अगर मैं यहां से इस चीजों को कनेक्ट कर पाऊं, पहला क्वेश्चन ले दिख रहा होगा सबको, ठीक है कि नहीं। देखो क्या है क्वेश्चन, समझना सबके सब। ये अभी जो किया क्वेश्चन उसी कॉन्सेप्ट पे बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है, देखो ध्यान दो। छह संख्याओं का एवरेज कितना दिया हुआ भाई तिरपन, छह संख्याओं का जो औसत है वो कितना दिया हुआ आपको तिरपन, उसमें से प्रथम तीन संख्याओं का औसत कितना दिया हुआ अड़तालीस, अंतिम तीन संख्याओं का औसत कितना है आपको पूछा है, ठीक है। अब ध्यान देना देखिए सबके सब, अब मैं एक बार ओरली इस क्वेश्चन को बोल रहा हूं या ओरली इसका मैं आंसर सॉल्यूशन कर रहा हूं। छह संख्याओं का औसत कितना दिया हुआ है तिरपन, प्रथम तीन का औसत कितना दिया हुआ है अड़तालीस, तो देखो तिरपन से कम है क्या अड़तालीस, तो बची हुई तीन का जो एवरेज आएगा वो इस 53 से ज्यादा आएगा। कितना ज्यादा आएगा वो ध्यान दे लो, तीन तीन यहाँ तीन यहाँ तीन, तो वेट बराबर है क्या, तो डिस्टेंस बराबर होगी। डिस्टेंस बराबर होने का मतलब तिरपन से ये अड़तालीस कितना कम हो गया, पांच कम हो गया, सही है। तो तिरपन से पांच ज्यादा अट्ठावन, अट्ठावन इस क्वेश्चन का आंसर आएगा ऑप्शन नंबर टू। समझ पाएगा थोड़ा बहुत आप लोग, नहीं समझे ध्यान दो, देखो वापस मैं रिपीट कर दे रहा हूं, यहां पर कितनी संख्याएं हैं टोटल आपके पास, सॉरी छह संख्या है, यहाँ कितनी संख्या है? तीन संख्या है, ठीक है। अब देखो सबका औसत तो कितना दिया हुआ आपको, सबका औसत तो दिया हुआ है तिरपन, और उसमें से तीन संख्याओं का औसत कितना दिया हुआ है? अड़तालीस। आपसे पूछा क्या है? अंतिम तीन संख्या का औसत पूछा है, ठीक है। तो देखो आप सबके सब हो गया ना, आप सही है। देखो ध्यान, छह संख्या सभी का औसत तो लिख लिया बीच में आपने, यहाँ तीन संख्या है कितनी, देखो यहाँ भी तीन संख्या है, यहाँ भी तीन संख्या है। अभी मैंने क्वेश्चन करवाया था एक सिंपल सा, यहाँ पर जितना वेट है उतना ही वेट यहाँ पर है क्या, तो ये वाली डिस्टेंस इस वाली डिस्टेंस के बराबर आएगी कि नहीं आएगी। देखो इस कॉन्सेप्ट पूरा कब समझ में आएगा, कब आप एवरेज में, सही है कि नहीं, सी I S I में या फिर ज्योमेट्री में इस मेथड को अप्लाई कर पाओगे जब आप पूरा वीडियो देखोगे, सही है कि नहीं। ध्यान दो, अड़तालीस से तिरपन, तो यहाँ अंतर कितने का हो गया, पांच का। एक चीज मैं वापस रिपीट कर दे रहा हूं, सभी संख्याओं का औसत तो कितना है तिरपन, उसमें से कुछ या तीन संख्या दी हुई है उसका औसत कितना है अड़तालीस, तो जो बची हुई संख्याएं हैं उनका औसत तिरपन से ज्यादा आएगा, प्लस आएगा, ये ध्यान रखना, ठीक है। तो यहाँ पे अंतर कितने का हो गया पांच का, तो तिरपन में पांच जोड़ दोगे तो जितनी दूरी ये होगी उतनी ही दूरी आपकी ये आएगी। तो यहाँ पे अंतर पांच का है तो आगे भी अंतर कितने का रहेगा पांच का, तिरपन प्लस पांच क्या हो जाएगा अट्ठावन। अंतिम तीन का एवरेज औसत कितना हो जाएगा आपके पास फिफ्टी एट। आया होगा समझ में, अच्छा भी फील हो रहा होगा थोड़ा बहुत, ठीक है, ध्यान दो। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं अपन। ये देखो, देखिए आप लोग सही, ये क्या है देखो, आप थोड़ा सा बिना पेन चलाए इस क्वेश्चन को सोल्व करने की ट्राई करो, हो जाएगा आप सबसे सही है। बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है, सोचो देखिए एक बार सबके सब, ठीक है। फिर मैं तो, मुझे तो करना है ही, बोल देता हूं मैं ओरली। वैसे आठ संख्याओं का औसत कितना है एक सौ चौबीस, उसमें से प्रथम चार का औसत कितना है एक सौ बारह। एक सौ चौबीस से एक सौ बारह, बारह कम है क्या आपका, सही है कि नहीं। तो बची हुई चार का औसत कितना हो जाएगा एक सौ चौबीस में बारह जोड़ दो। वापस ध्यान दे लो क्या कहना चाह रहा हूं मैं, एक सौ चौबीस तो सभी संख्याओं का औसत था, एक सौ बारह उसमें से कुछ संख्याओं का औसत था, या यहाँ पे कितनी है आठ में से चार का औसत था, एवरेज था, सही है। अब एक सौ बारह, एक सौ चौबीस से एक सौ बारह ये कम है क्या, तो बची हुई संख्याओं के औसत के लिए एक सौ चौबीस में बारह और जोड़ दोगे, एक सौ चौबीस से ज्यादा आंसर आएगा, तो एक सौ चौबीस प्लस बारह आपका आंसर कितना हो जाएगा एक सौ छत्तीस। देखो आपका बिना पेन चलाए आया कि नहीं आया, फिर भी मैं रिपीट कर दे रहा हूं, देखो ध्यान दो क्या है, यहां पर कितनी संख्याएं हैं, ठीक है आठ संख्या। ये कॉन्सेप्ट सीखोगे तो आप क्वेश्चन को within five second, five second में भी मैं बोल रहा हूँ बहुत ज़्यादा टाइम हो गया, यदि आपको थोड़ा एडिशन वाला सही है कि नहीं, घटाना जोड़ना यदि आपको अच्छे से आता है तो आप बहुत जल्दी कर पाओगे। वन ट्वेंटी फोर है आठ संख्याओं का एवरेज, यहाँ पे कितने नंबर हैं, संख्याएं कितनी हैं चार, यहाँ भी कितनी संख्याएं हैं चार, चार का आपसे एवरेज पूछा है तो देखो ध्यान दो भाई सीधा सीधा क्या है, यहाँ पर चार संख्याओं का औसत दिया हुआ था आपको एक सौ बारह। ये जो देखो यहाँ जितना वेट है उतना ही वेट यहाँ पर है कि नहीं है। अभी थोड़ी देर आप वेट करना कि यहाँ पर अगर आपका भार अलग अलग आ जाए तब क्या करना है, वो भी अपन क्वेश्चन करने वाले हैं। यहाँ जितना वेट है उतना ही वेट यहाँ पर है, तो ये दूरी ये दूरी बराबर आएगी कि नहीं आएगी, कर दो बराबर। ये डिस्टेंस कितनी है बारह, इधर भी आप कितना जोड़ दो बारह, बारह एक सौ चौबीस कितना हो गया एक सौ छत्तीस। ये आपका आंसर आया कि नहीं आया बताओ। अरे आ रहा होगा मजा, अब तो अच्छी फील आएगी, रुको थोड़ी देर आप लोग देखो, सही है कि नहीं। बहुत ही यूनिक, बहुत ही अच्छा, सही है, बहुत ही मतलब शानदार मेथड है ये, सही है कि नहीं। अगर आप थोड़े इसको रिलेट कर पाओगे, सीख पाओगे, अप्लाई करना सीख पाओगे, तो मैं नहीं कह रहा मतलब अर्थमेटिक में आप ज़्यादा नहीं, लेकिन 50% क्वेश्चंस में है ना आप ये कॉन्सेप्ट अप्लाई कर पाओगे। चलो ध्यान दो, एक और देखो, 25 संख्याओं का औसत कितना है एक सौ बयालीस, प्रथम 15 संख्याओं का औसत एक सौ चौंतीस है, अंतिम 10 संख्याओं का औसत कितना हो जाएगा, ये चीज ध्यान दो। अब देखो यहां पर, अब अच्छे से सुनना, अभी तक क्या था, जितनी संख्याएं यहां थी उतनी ही संख्याएं यहां थी, वेट बराबर था कि नहीं था आपका, ठीक है, वेट बराबर था, लेकिन यहां पर वेट अलग अलग आ गया। कैसे आया, यहां पर देखो पूरी 25 संख्याएं, समझना भाई सबके सब, 25 संख्याओं का औसत कितना है वन फोर टू, एक सौ बयालीस, ठीक है कि नहीं। प्रथम 15 संख्याओं का, कितनी संख्याओं का, प्रथम 15 संख्या का औसत कितना दिया हुआ है एक सौ चौंतीस। मैं वापस कह रहा हूं, सभी संख्याओं के औसत से कुछ संख्याओं का औसत एक सौ चौंतीस कम है क्या, तो बची हुई जो आपके पास 10 संख्याएं हैं उनका औसत 100% एक सौ बयालीस में क्या होगा, प्लस होगा। वो कितना प्लस होगा वो थोड़ी देर ध्यान दो, वापस ध्यान देना। यहां पर वेट कितनी संख्याओं का है, पंद्रह का, यहां पर वेट कितनी संख्याओं का है, दस का। पंद्रह और दस का अनुपात देखोगे तो पांच तीन पंद्रह, पांच दो दस, तो थ्री रेशियो टू यहां पर वेट का भार का अनुपात आ गया कि नहीं आ गया। और मैंने अभी कहा था कि जो भार का अनुपात होगा उसका विलोम, उसका उल्टा, उसका रिवर्स रेशियो जो होगा वो ये डिस्टेंस का रेशियो होगा कि नहीं होगा। तो आप देखो ये वाली डिस्टेंस तो दो आएगी और ये वाली डिस्टेंस कितनी आएगी, तीन आएगी। ये चीज आपके समझ में आई क्या भाई? वापस यहाँ पे पंद्रह सही है कि नहीं, रेशियो निकालना आपको कोई जरूरी नहीं है, आप पंद्रह दस बोलो, पंद्रह दस को सोल्व करके थ्री रेशियो टू भी बोल सकते हो। यहाँ से तीन कि यहाँ पर वेट कितना है तीन, यहाँ वेट कितना है दस। तो अभी मैंने बताया था कि यदि आपके भार का वेट का अनुपात यदि ए अनुपात बी हो तो जो आपके पास दूरी है, दूरी का अनुपात कितना हो जाएगा, बी अनुपात ए, सीधा सीधा। तो यहाँ पे जो भार था उसका रेशियो कितना है तीन अनुपात दो, भार का रेशियो तीन अनुपात दो है तो दूरी कितनी हो जाएगी भाई दो अनुपात तीन। कर पाएंगे, सीधा सीधा है। वापस आ जाओ इसी पे, ठीक है, वापस एक बार कलर चेंज करते हैं, लाल लेते हैं, ध्यान दो। यहाँ पर कितनी है संख्याएं पंद्रह, यहाँ कितनी है दस, पंद्रह दस का रेशियो थ्री रेशियो टू, यहाँ पर वेट तीन है, यहाँ वेट दो है, तो ये वाली डिस्टेंस कितनी आएगी दो, ये वाली डिस्टेंस दूरी कितनी आ जाएगी तीन। अब देखो इस दो का एग्जैक्ट वैल्यू पता है क्या आपको, देखो ध्यान दो, एक सौ चौंतीस एक सौ बयालीस, सही है कि नहीं, एक सौ चौंतीस से एक सौ बयालीस की बात करोगे तो यहाँ पर आपका देखो यहाँ वैल्यू कितना हो गया आठ का, दिख रहा है क्या आपको।
106 और ऊपर वाला दो आठ, तो दो का वैल्यू आठ के बराबर है तो एक का वैल्यू किसके बराबर है, चार के, सही है। तीन का वैल्यू फिर किसके इक्वल कर दोगे, चार तीन कितना हो जाएगा बारह, तो एक सौ बयालीस प्लस बारह, वापस ध्यान दे लो, समझो सबके सब पच्चीस संख्याएं थी, पंद्रह संख्याओं का औसत कितना है आपके पास, देखो एक सौ चौंतीस, सही है। अंतिम दस का औसत आपसे पूछा है तो बीच में कितना हो गया एक सौ बयालीस, एक सौ बयालीस से एक सौ चौंतीस कितना कम है आठ, यहाँ पर वेट कितना था तीन संख्याओं का, यहाँ पर सॉरी पंद्रह संख्याओं का, यहाँ कितना दस संख्याओं का, सोल्व कर लिया आप लोगों ने तो तीन संख्या दो संख्या मान सकते हो इसको। यहाँ पर थ्री रेशियो टू वेट है तो इसका उल्टा कर दिया, सही है कि नहीं, ऐसे तो ये दूरी तो दो आएगी, ये वाली दूरी कितनी आ जाएगी तीन आ जाएगी, समझ रहे हो सबके सब। अब ध्यान दो, दो का वैल्यू किसके बराबर है आठ के, तो एक का मान किसके आ गया चार के, सही है। तो चार तीन यहाँ पे तीन का वैल्यू किसके बराबर हो जाएगा बारह के, तो एक सौ बयालीस में बारह जोड़ दो, एक सौ बयालीस प्लस बारह आपके पास आंसर कितना हो जाएगा वन फिफ्टी फोर। कर पाओगे क्या आप लोग ये चीज? वेट बराबर होगा तो बहुत ज़्यादा सिंपल हो जाएगा, वेट बराबर नहीं होगा तब क्या करना है वो मैंने आपको बताया। मैं रिपीट कर दे रहा हूँ एक बार ये क्वेश्चन, उसके बाद में थोड़ा सा स्पीड अप होके अपन चलने वाले हैं, ठीक है। क्वेश्चन दिख रहा होगा आप सभी को, ध्यान दो सबके सब एक चीज़ और, यहाँ पर देखो एक सौ बयालीस सभी का औसत कितना है आपके पास एक सौ बयालीस, सही है, या फिर इसको ऊपर संख्या लिख लेते हैं अपन। यहाँ पर सभी का औसत कितना है आपके पास एक सौ बयालीस, कितनी संख्याएं हैं पंद्रह संख्या, उसमें से कितनी संख्याएं दे दी है आपको, सॉरी पच्चीस संख्या, यहाँ पे कितनी है पंद्रह संख्या। निकालना किसका एवरेज है दस संख्या का, सही है। ध्यान दो दस संख्याओं कैसे निकालोगे। अब यहाँ दो, यहाँ की बात करोगे तो पंद्रह संख्याओं का औसत भी दिया हुआ आपको वन थर्टी फोर। मैं ये कहना चाह रहा हूँ, अब देखो क्वेश्चन को उड़ा दो आप, कैसे उड़ाओगे देखो ध्यान दो, यहाँ कितना है तीन, यहाँ कितना है दो, तो अगर यहाँ वेट तीन है और यहाँ दो है तो ये दूरी कितनी आएगी दो, ये दूरी कितनी आएगी तीन। यहाँ पे एक सौ चौंतीस एक सौ बयालीस अंतर कितने का हो गया आपका यहाँ पर आठ का, दिख रहा है क्या आपको एक सौ चौंतीस एक सौ बयालीस का अंतर आठ का, तो दो का वैल्यू आठ है तो तीन का वैल्यू किसके बराबर आएगा बारह के, एक सौ बयालीस प्लस बारह आपका आंसर कितना हो जाएगा एक सौ चौवन। सीधा सीधा क्वेश्चन सोल्व हो गया, ठीक है कि नहीं। आपकी कैलकुलेशन बहुत कम हो जाएगी भैया अगर आप इन कॉन्सेप्ट को सीख जाओगे। चलो एक और देखो, देखे ये भी कुछ ऐसा ही है क्या, ये तो सेम वेट का आ गया, भार समान है, भार समान है तो ये तो देखो आप उड़ा दो जल्दी से, कैसे उड़ाओगे आप, उड़ाने का मतलब समझते हो ना, हवा में नहीं, सही है कि नहीं, दिमाग में कैसे उड़ाओगे, ध्यान दो। दस संख्याओं का कितना है छत्तीस, पांच का एवरेज दिया हुआ है, पांच का औसत कितना है आपका एक सौ तीन। अब देखो यहाँ पर थोड़ा सा यहाँ पर एक चीज ध्यान देना, यहाँ पे डेटा थोड़ा सा मैं चेंज कर देता हूँ, क्या है यहाँ देखो दस संख्याओं का औसत कितना दे दिया, यहाँ पर अगर एक सौ छत्तीस बोल दोगे आप, ठीक है कि नहीं, यहाँ कितना बोल दो, ये थोड़ा सा भाई डेटा इसने ऊपर नीचे कर दिया, 103 बोल दो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है कि नहीं। ऑप्शन भी अपन ने यहाँ पे थोड़ा चेंज किया है तो आपका आंसर भी खुद का आएगा। ध्यान दो, 10 संख्याओं का औसत कितना है आपका, सबका तो कितना दिया हुआ है 136, उसमें से कितनी संख्याएं हैं आपकी, पांच संख्या। इन पांच संख्याओं का औसत कितना दिया हुआ है 103। अंतिम पांच संख्या का आपसे औसत पूछा है, यहाँ पे अंतर कितने का हो गया 33 का, दिख रहा है क्या आपको, तो यहाँ भी अंतर कितने का होगा 33 का, 33 जोड़ दो, सही है कि नहीं, तो आपका आंसर कितना हो जाएगा 169, 639 336, सही है 1। आई क्या बात समझ में, सही है, इसका ये आना है एग्जैक्ट आंसर। अब वहाँ डेटा क्या था वो बात की बात है, कर पाएंगे सबके सब। चलो एक क्वेश्चन और देखो आप लोग, <clears throat> देखो यहाँ अभी ये बल्लेबाज वाला जो क्वेश्चन आप लोग करते हो कि बल्लेबाज का औसत कुल रन बटा कुल पारी, सही है कि नहीं, ऐसा अप्लाई करते हो, उसके बाद में सोल्व करते हो, वो भी आप यहाँ पे सोल्व कर सकते हो। कैसे, देखो एक बल्लेबाज के सात पारियों के रनों का औसत, अब ये थोड़ा सा अलग आया क्वेश्चन, कैसे आया ध्यान दो, सात पारी इसने पहले खेली, सात पारियों का जो औसत है वो कितना है 48, फिर अगली सात पारी का औसत कितना हो गया इसका उनसठ। और इस आपसे पूछा है कि सभी पारी मतलब जो इसने चौदह पारी खेली उसका औसत कितना हो जाएगा, सही है कि नहीं, वो कैसे होगा ध्यान दो, ठीक है। यहां पर अगर आप कर पाओगे तो देखो 48 और उनसठ का यहां जितना वेट है उतना ही वेट यहां पर है क्या, तो ये मैं कह सकता हूं कि जितनी दूरी ये होगी <clears throat> उतनी ही दूरी ये आएगी कि नहीं आएगी, बिल्कुल आएगी, सही है। अब देखो 48 और उनसठ, सही है कि नहीं, यहां पर देखो रेशियो वापस मैं बोल रहा हूं कि एक रेशियो कितना हो जाएगा एक, 48 से उनसठ के बीच कितनी दूरी हो गई टोटल, अगर आप देखोगे, सही है कि नहीं, तो देखो ये नौ और दो ग्यारह दिख रहा है क्या आपको, ये पूरी डिस्टेंस कितनी हो गई ग्यारह, ग्यारह का आधा कर दोगे तो पांच पॉइंट पांच, पांच पॉइंट पांच, समझेगा सबके सब। तो 48 से 5 पॉइंट आगे इधर या फिर उनसठ से 5.5 इधर, सही है, तो तिरपन पॉइंट पांच ये इसका मिड पॉइंट आ गया, आखिरी नहीं आ गया, तो इसका आंसर कितना हो जाएगा तिरपन पॉइंट पांच। कर पाओगे क्या, देखो सबके सब, यहाँ कितनी पारी सात, यहाँ कितनी पारी सात, वेट बराबर हो गया क्या यहाँ पे हुआ वेट, वेट बराबर हुआ, सही है। बीच में सभी पारियों का औसत पूछा है, चौदह पारियों का कितना हो जाएगा औसत, ये कितना था अड़तालीस, ये कितना है उनसठ, मुझे अड़तालीस और उनसठ का मिड पॉइंट निकालना है, बिल्कुल बीच का बिंदु निकालना है, सही है। तो ये डिस्टेंस कितनी निकाल ली ग्यारह, ग्यारह का आधा कर दिया साढ़े पाँच, या तो आप अड़तालीस में पाँच पॉइंट पाँच ऐड कर दो या उनसठ में से पाँच पॉइंट पाँच रिड्यूस कर दो, कम कर दो, सही है कि नहीं। चलो आगे वाले क्वेश्चन पे ध्यान दो, ये देखो, देखिए आप लोग क्या है तीन और चार, अब वही सेम बात हो गई कि अगर संख्याओं वेट आपका अलग अलग है तो आपके पास जो संख्याओं का सही है जो दूरी होगी वो वेट का क्या हो जाएगा, आप अलग कर दोगे, सही है, विलोम अनुपात कर दोगे। वापस ध्यान दो कितनी है, सात संख्या है आपकी, इन सात संख्या का औसत कितना है बहत्तर, अरे है कि नहीं है, ठीक है। आगे चलो, फिर आगे तीन संख्या, का औसत कितना है? साठ। अंतिम चार संख्या का आपसे औसत पूछा है। अभी थोड़ी देर पहले जस्ट लास्ट से लास्ट वाला जो क्वेश्चन था वो भी ऐसा ही था। ये संख्या यहाँ वेट कितना है? तीन का, यहाँ वेट कितने का है? चार का। तो ये वाला डिस्टेंस चार होगी और ये वाली डिस्टेंस तीन होगी। वेट का उल्टा अनुपात, ये जो दूरी होगी वो आएगा कि नहीं आएगा? अब देख लो साठ बहत्तर का अंतर कितने का हो गया? बारह का, चार तीन बारह, तो ये एक का वैल्यू तीन हो गया तो तीन का वैल्यू कितना हो जाएगा? नौ। ये बहत्तर में नौ जोड़ दो, आपका आंसर कितना हो जाएगा? इक्यासी। अंतिम चार चार संख्याओं का औसत कितना हो जाएगा आपके पास? इक्यासी। सही है, बार बार देखना, रिपीट करके और देखना भाई वीडियो, ठीक है। अब हर क्वेश्चन थोड़ा सा स्पीड से करने वाले हैं अपन, ध्यान दो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो आप लोग क्या बोल रहे हैं, पढ़ो देखे सबके सब, ठीक है। प्रथम छह संख्याओं का औसत कितना है? नाइन नाइन टू। अगली सात संख्याओं से कितना है? एक हज़ार अट्ठारह। तो सभी तेरह संख्याओं का एवरेज कितना हो जाएगा? वापस वही आपको देखो, यहां ध्यान दो, कितनी संख्या है आपके पास? छह संख्या। यहां कितनी संख्या है? सात संख्या, सही है। अब यहां पे बात करोगे तो सभी छह सात तेरह संख्याओं का आपको एवरेज फाइंड आउट करना है। छह संख्याओं का औसत कितना है? नाइन नाइन टू। और अंतिम सात का औसत कितना दिया हुआ आपको? One zero one eight. अब देखो समझना ये चीज कि यहां पर वेट कितना है भाई ऊपर, यहां वेट कितना है छह का, यहां वेट कितने का है सात का, तो ये जो डिस्टेंस होगी वो तो होगी सात और ये वाली जो डिस्टेंस दूरी होगी वो कितनी हो जाएगी छह। समझ में आई क्या ये बात? ठीक है। अब देखो अगर आप रेशियो की बात करोगे तो सिक्स प्लस सेवन की बात करोगे तो टोटल डिस्टेंस तेरह आ गई क्या आपके पास, यहां से लेकर यहां तक, ठीक है। और वैसे एग्जैक्ट कितना दिया हुआ है? नाइन नाइन टू, नौ सौ बानवे और एक हजार अट्ठारह में अंतर देखोगे तो अट्ठारह और आठ छब्बीस का डिफरेंस दिख रहा है क्या आपको? तो तेरह का वैल्यू छब्बीस है तो एक का वैल्यू किसके बराबर हो जाएगा? दो का। अगर एक का वैल्यू दो के बराबर आ रहा है, सही है, तो देखो आपके पास यहाँ पे वापस ध्यान दे लो, ये पूरी डिस्टेंस आपके पास कितनी आ गई रेशियो में, तो कितनी आ गई सेवन प्लस सिक्स थर्टीन, और वैसे एग्जैक्ट कितनी आ गई नाइन नाइन टू और वन जीरो वन एट का जो डिफरेंस है वो कितना हो गया छब्बीस। तेरह का वैल्यू छब्बीस है तो एक का वैल्यू दो, सात का वैल्यू कितना हो जाएगा चौदह और छह का वैल्यू कितना हो जाएगा बारह। तो आपको यहां पर आना है इस पॉइंट पर। अब देखो अगर ये मिड पॉइंट होता तो आप इन दोनों का, सही है, मतलब यहां पर छह संख्या होती, यहां भी छह संख्या होती, तो आप एक हजार अट्ठारह का नौ सौ बानवे का मध्य बिंदु जस्ट मिड पॉइंट सही है बीच में आ जाते। लेकिन यहां पर छह संख्या है, यहां पे कितनी संख्या है सात संख्या, तो यहां से तो मुझे चौदह प्लस करना है या फिर एक हजार अट्ठारह से मुझे बारह माइनस करना है, तो एक हजार अट्ठारह से बारह माइनस करे तो ये तो आपका आंसर देखो कितना हो जाएगा, सही है। या यहाँ पर आप देखो यहाँ पे जोड़ दो, कैसे भी बोल दो, नौ सौ बानवे में चौदह जोड़ दो, एक हजार अट्ठारह में आप लोग बारह कम कर दो, तो आपका आंसर कितना हो जाएगा एक हजार छह।
है, दोनों तरफ से आप एक हजार छह पे पहुंच पा रहे हो, तो सभी तेरह संख्याओं का जो औसत है वो कितना हो जाएगा, one zero zero six. Nine nine two में चौदह जोड़ोगे तब भी ये आना है, और एक हज़ार अट्ठारह में बारह कम कर दोगे तब भी ये आना है। कर पाओगे क्या? अब अब आपके दिमाग में कॉन्सेप्ट पूरा डेवलप हो चुका है। चलते हैं आगे अगले वाले क्वेश्चन पे, ठीक है। ये देखो थोड़ा सा और भी अच्छा, थोड़ा सा परसेंटेज वर्ड और यूज कर लिया यहाँ पर। क्वेश्चन की लैंग्वेज अलग अलग आएगी, कॉन्सेप्ट आपका जो आपने सीखा है वो एक ही अप्लाई करना है। देखो ध्यान दो, पचास विद्यार्थियों की एक कक्षा में यहां पर दिया हुआ है चालीस प्रतिशत लड़की। देखो ध्यान देना, आप कुछ भी डेटा यूज नहीं करोगे, रेगुलर मेथड से जाओगे तो पचास का चालीस परसेंट चाहिए, वो चाहिए, सही है, वो छोड़ो। लड़का, अगर लड़कियां टोटल चालीस परसेंट है तो लड़के साठ परसेंट है कि नहीं है, सही है। और लड़कों की संख्या का मतलब वेट हो गया, भार हो गया। अच्छा, पचास विद्यार्थियों की कक्षा में चालीस परसेंट लड़कियां हैं, लड़कों का औसत वजन कितना है, साठ केजी। किसका भाई? लड़कों का। लड़कों का औसत वजन कितना है, सॉरी सिक्सटी टू केजी है, बासठ केजी है, ठीक है। आगे ध्यान दो, और लड़कियों का औसत वजन कितना है, अट्ठावन केजी। अब मैं वापस कह रहा हूं ये चीज समझना, लड़कों का औसत वजन बासठ केजी, लड़कियों का औसत वजन अट्ठावन केजी। तो क्या आप ये मेरे पास ऑप्शन तो सारे सही है क्लोज हैं, ध्यान दो, इन सभी कक्षा का या पूरी कक्षा का या लड़के प्लस लड़कियों का यदि आपको औसत निकालना है सभी का मिलाकर, तो वो भैया अट्ठावन से तो ज्यादा आना है और बासठ से कम आना है। कभी भी बासठ से ज्यादा नहीं आएगा और अट्ठावन से कम नहीं आएगा। आएगा कितना वो ध्यान दो, यहां देख लो अंतर कितना है, सही है, चालीस परसेंट और साठ परसेंट, डायरेक्ट परसेंटेज का रेशियो देखोगे तो दो अनुपात तीन दिख रहा है क्या आपको? वेट यहां पर दो है यहां पर तीन है, तो ये वाली दूरी तो तीन आएगी भाई, और ये वाली दूरी कितनी आ जाएगी, दो आएगी। वेट का जस्ट उल्टा अनुपात आएगा कि नहीं आएगा? अब देखो अट्ठावन और बासठ के बीच का जो अंतर है वो कितना हो गया, वो ध्यान दो, अट्ठावन और बासठ, सही है, दो और दो कितने का डिफरेंस हो गया, चार का। ये चार का डिफरेंस देखो तीन प्लस दो पांच रेशियो के बराबर है कि नहीं है आपका, ये चीज आपने पकड़ पाई क्या भाई? दो अट्ठावन और बासठ के बीच यहां से यहां तक का अंतर कितने का है, चार का। यहां वेट कितना था, दो, यहां वेट कितना है, तीन, तो ये तो तीन तो यहां पे आ गया और दो यहां पे आ गया, तो जो रेशियो में डिस्टेंस है वो कितनी हो गई, पांच। तो पांच का वैल्यू चार है, तो एक का वैल्यू चार बटा पांच, one is equal to zero point eight का वैल्यू आ गया कि नहीं आ गया, एक का मान जीरो पॉइंट आठ आ गया। अब कर लो, हो गया सोल, सही है, एक बराबर जीरो पॉइंट आठ है तो तीन का वैल्यू सही है आठ, जीरो पॉइंट आठ को अगर आप इससे मल्टीप्लाई कर दोगे तो दो पॉइंट चार आएगा कि नहीं आएगा, या दो को मल्टीप्लाई कर दोगे तो वन पॉइंट सिक्स आएगा कि नहीं आएगा। मुझे सभी पूरी कक्षा का एवरेज निकालना है, यहाँ पे पहुंचना है, सही है कि नहीं। तो यहाँ से तो दो पॉइंट चार आगे जाऊंगा, यहाँ से मैं एक पॉइंट छः पीछे आऊंगा, तो अट्ठावन प्लस दो पॉइंट चार, सही है, साठ पॉइंट चार आपका आंसर आएगा कि नहीं आएगा बताओ, कर पाओगे कि नहीं कर पाओगे आप लोग? आ रहा है क्या मजा? पसीना पसीना हो रहा हूँ, गर्मी भी हो रही है, देखो शानदार यहाँ पे, ठीक है।
अब ध्यान दो आप लोग, कर पाएँगे, बहुत ही ईजी, बहुत ही सही है, अच्छे अच्छे क्वेश्चन है। ये वाला और देखो, देखिए सेम है क्या कुछ, ये थोड़ा सा मैंने और इसमें लेवल बढ़ाने की ट्राई करी है, यदि आप लोग कर पाओगे तो ठीक है। पढ़ो देखिए एक बार क्वेश्चन को सबके सब ध्यान दो। 600 कर्मचारियों वाली कंपनी में पुरुष कर्मचारियों की संख्या की औसत आयु कितनी है? बयालीस। तो ये देखो यहाँ पे तो है आपके पुरुष कर्मचारी, यहाँ है आपके महिला कर्मचारी, सही है। अच्छा ये क्या हो गया आपके सभी कर्मचारी। ध्यान दो क्या दिया हुआ है, पुरुष कर्मचारियों की औसत आयु कितनी है आपके पास? बयालीस। औसत दिया हुआ है, मतलब आपकी जो दूरी वाला। महिला कर्मचारियों की औसत आयु कितनी है? इकतालीस वर्ष, ठीक है कि नहीं। सभी कर्मचारियों की औसत आयु कितनी है? ये देखो सभी कर्मचारियों की औसत आयु कितनी है? इकतालीस वर्ष नौ माह है। समझना, आपकी बार छोटा डेटा इधर लिख लिया, बड़ा डेटा इधर लिख लिया, इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। ध्यान दो, अब ध्यान दो, देखो आप वैसे भी देख लो, सभी पुरुषों की औसत आयु बयालीस थी, सभी महिलाओं की औसत आयु इकतालीस थी, तो आप इकतालीस और बयालीस के बीच में ही सभी का औसत आया कि नहीं आया? कभी भी इकतालीस से ज्यादा नहीं, कम नहीं होगा और बयालीस से ज्यादा नहीं होगा। ध्यान दो, इकतालीस वर्ष नौ माह का मतलब अगर आप यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे अंतर कितने महीने का हो गया? इकतालीस वर्ष नौ माह का मतलब क्या हो गया? तीन महीने का अंतर आया कि नहीं आया? यहाँ पर देखो इकतालीस वर्ष, यहाँ पे क्या हो गया? नौ महीने का। तो ये जो आपके पास डिफरेंस आ रहा है, ये जो आप रेशियो निकालोगे वो अब की बार किसका आ रहा है? दूरी का आ रहा है, सही है। चलो ध्यान दो, तीन माह है नौ माह है, तो वन रेशियो थ्री दिख रहा है क्या आपको? अगर दूरी का रेशियो, दूरी का अनुपात एक अनुपात तीन है, तो जो वेट है, भार है, उसका अनुपात कितना होगा? तीन अनुपात एक। कि आपके पास ये वाली जो दूरी है, देखो ये वाली दूरी कितनी आई है? एक, तो ये वाली दूरी कितनी आ गई है आपके पास? तीन। तो यहाँ पर वेट कितना होगा? तीन, और यहाँ पर वेट कितना होगा? दो। ये बात समझ में आई क्या? अभी तक क्या था आपके पास, ये वेट दिया हुआ था, डिस्टेंस की कंडीशन दी हुई थी। अब की बार ये दूरी वाली कंडीशन दे दी कि ये वन रेशियो थ्री है, तो ये थ्री रेशियो वन आएगा, सॉरी थ्री रेशियो वन आएगा कि नहीं आएगा? यहाँ पर वन देखो, ठीक है कि नहीं? देखो तीन माह है और नौ माह है का अनुपात कितना हो गया? एक अनुपात तीन। अब ध्यान दो, तीन रे कितना हो गया टोटल? चार। आपके पास पुरुष कर्म, टोटल कर्मचारी है कितने? छह सौ। तो यहाँ पर वैसे रेशियो में तीन प्लस एक, टोटल कैंडिडेट कितने हो गए? चार। तो चार का वैल्यू छह सौ है, तो एक का वैल्यू कितना हो गया? डेढ़ सौ, वन फिफ्टी आ गया। तो एक का मान कितना हो जाएगा? एक सौ पचास, और तीन का मान कितना हो जाएगा? चार सौ पचास। तो पुरुष कर्मचारी कितने हैं? फोर फिफ्टी, और जो महिला कर्मचारी है वो कितनी है आपके पास? एक सौ पचास। आया क्या आपको थोड़ा बहुत समझ में? सही है। हर खेल इसी चीज का है कि जो दूरी होगी उसका उल्टा वेट होगा, या फिर वेट का उल्टा क्या हो जाएगा? दूरी। अब थोड़ा सा एक ज्योमेट्री का क्वेश्चन भी मैं लेके आया हूं, देखो सबके सब, ठीक है। अब ये क्वेश्चन यदि आप लोग कर पाए तो बहुत ही अच्छा। अगर आपने इस क्वेश्चन को पकड़ लिया तो ज्योमेट्री के भी कई क्वेश्चन जो रेशियो वाले होते हैं, सही है कि नहीं, उनको आप उड़ा पाओगे अपने दिमाग में। कैसे उड़ाओगे वो ध्यान दो। देखो सबके सब एबीसी में ट्राइंगल ड्रॉ करते हैं अपन, ए बी सी, ठीक है, ध्यान दो, ए बी सी में ए ओ, ये आपकी क्या है, ए ई, सही है। आगे चलो इसी को देखते हैं, सी ओ सी ओ डी, ये आपके पास क्या आ गई, यहाँ पर डी पॉइंट है, ये क्या है आपके पास ओ है, ठीक है। आगे चलो B O O F, B O ये क्या है, ओ एफ। हर रेशियो लिखो, देखो आप लोग क्या दिया हुआ, ये रेशियो कितना है, ए ओ अनुपात ओ ई, तीन अनुपात चार है, ठीक है। सी ओ ये कितनी है, तीन है, ये कितनी है, दो है, ठीक है। अब देखो ये रेशियो जो दिया हुआ भाई, तो ये दूरी का अनुपात आ गया। अब दूरी यहाँ पर ये बोल सकता हूँ कि ए ओ की ओ ई की दूरी तो कितनी के है रेशियो, तीन अनुपात चार। यहाँ पर सी ओ ओ डी की दूरी कितनी है, तीन अनुपात दो। तो मैं कह सकता हूँ, देखो समझना, यहाँ पर जो वैल्यू है ये तीन है ये दो है, तो इनका जस्ट उल्टा, इस डी पर वेट कितना आएगा, तीन आएगा, इस सी पर वेट कितना आएगा, दो आएगा। तीन का दो अनुपात तीन का उल्टा वेट आएगा, तीन यहाँ पर दो यहाँ पर, ये तीन है ये चार है, तो ये वाला वेट, यहाँ वेट कितना आएगा, चार, यहाँ वेट भार कितना आएगा, तीन। समझ पाएगा ये चीज? वापस देखो, यहाँ से यहाँ तक की दूरी तीन थी, यहाँ से यहाँ तक की दूरी चार थी, तो ये वाला वेट तो यहाँ पे चला गया और ये वाला वेट यहाँ पे आ गया, तो जो वेट का रेशियो है भार का अनुपात चार अनुपात तीन होगा, तभी तो इसका उल्टा दूरी का अनुपात तीन अनुपात चार होगा, आखिरी नहीं होगा। अब ध्यान दो आप लोग यहाँ पे देखो, तीन और चार कितना हो गया आपका, देखो यहाँ तीन है यहाँ दो है, सही है, अलग अलग वैल्यू दिए गए हैं सबके, ध्यान दो। तीन प्लस चार कितना हो गया सात, तीन प्लस दो कितना हो गया पांच, सही है कि नहीं? तो यहाँ पे मिड में सभी का आएगा कि नहीं आएगा आपका, समझना सबके सब, सही है कि नहीं? अच्छा सॉरी, ये पांच अनुपात कितना है चार, ये वाला देखो रेशियो, ये कितना है आपका पांच अनुपात चार, ये पांच अनुपात चार है, तो यहाँ वेट कितना हो गया पांच, यहाँ वेट कितना हो गया चार। पांच और चार का मल्टीपल आप देखो तो यहाँ क्या आप वेट टोटल पैंतालीस मान सकते हो क्या, सही है कि नहीं? मल्टीपल लोगे इजी हो जाएगा। अगर यहाँ पे वेट पैंतालीस है तो पांच और चार, सही है, टोटल वेट कितना है आपके पास, देखो पांच प्लस चार नौ है, नौ का मान पैंतालीस के बराबर है, एक का मान किसके बराबर हो गया नौ के। देखो यहाँ पर, यहाँ पे पांच प्लस चार नौ, नौ का मान पैंतालीस के बराबर, तो एक का मान पांच के बराबर, तो पांच चार बीस, यहाँ वेट कितने का हो गया बीस का, यहाँ वेट कितने का हो गया पच्चीस का। समझ पा रहे हो सबके सब, सही है। यहाँ वेट देखो, यहाँ सेम चीज, यहाँ पर तीन प्लस दो, पांच का वैल्यू किसके इक्वल है पैंतालीस के, तो एक का मान किसका बराबर हो गया नौ के, तो नौ दूनी अट्ठारह, और यहाँ कितना हो जाएगा नौ तीन सत्ताईस। ये आपने निकाला, मतलब निकालना सीखा क्या? देखो देखिए एक बार वापस अच्छे से मैं रिपीट कर दे रहा हूँ, ठीक है, एक बार वापस इस जो अभी तक निकाला, इसके बाद में क्वेश्चन में कुछ नहीं बचा। ये जो रेशियो है सही है, वही है आपका जो बात है, मतलब वेट जो दिया हुआ है या दूरी जो दी हुई है उसका उल्टा अनुपात क्या जाएगा आपके पास, दूरी का उल्टा वेट आएगा, भार आएगा। देखो वापस ध्यान दो, ये ए ई सही है कि नहीं, ये सी डी बी एफ, ये पॉइंट क्या हो गया आपके पास ओ, ठीक है। अब ध्यान देना थोड़ा सा आप लोग यहाँ ध्यान दो, ये अनुपात कितना है पाँच अनुपात चार, ये अनुपात कितना है तीन अनुपात दो। मैं ये कहना चाह रहा हूं कि अगर ये दूरी पाँच अनुपात चार है तो यहाँ वेट चार और पाँच के रेशो में आएगा कि नहीं आएगा। यहाँ दो तीन है तो यहाँ दो वेट दो आएगा, यहाँ वेट कितना आएगा तीन आएगा। अब ध्यान दो, पाँच और चार का, दो और तीन का एक साथ एक ऐसा मल्टीपल ले लो जो सबसे डिवाइड हो। तो मैं कहूँ कि यहाँ पर अगर वेट आपका पैंतालीस के जी है, सही है, टोटल वेट बीच मिड पॉइंट में या जो बीच में रहता है वहां पे कुल भार आता है, तो पाँच प्लस चार नौ का मान पैंतालीस है, सही है कि नहीं। देखो नौ बराबर अगर आपका पैंतालीस आ गया तो एक बराबर क्या आ जाएगा पाँच, तो पाँच चार बराबर कितना हो गया बीस, और पाँच बराबर कितना हो जाएगा देखो पच्चीस। समझेगा सबके सब कि यहाँ पर वेट कितना रहेगा बीस, यहाँ पर कितना रहेगा पच्चीस। यहाँ ध्यान दो, तीन प्लस दो का मान किसके बराबर है पैंतालीस के, तो एक का मान किसके बराबर हो गया नौ के, दो का मान किसके बराबर हो जाएगा अट्ठारह के, तीन का मान किसके बराबर हो जाएगा सत्ताईस के। अब ध्यान दो, इधर ध्यान दो आप, देखो यहाँ जो लिखा हुआ है ये वाला वैल्यू, यहाँ वेट कितना है बीस का, यहाँ कितने का है अट्ठारह का, तो यहाँ इस एफ पॉइंट पे इन दोनों का योग आएगा कि नहीं आएगा सभी का, तो बीस और अट्ठारह कितना हो जाएगा अड़तीस आना है कि नहीं आना आपका यहाँ पर, सही है। तो एफ पॉइंट पर वेट कितना हो गया अड़तीस। अब इस बी पॉइंट पर निकालना है, तो देखो ये तो बीच में है पॉइंट, यहाँ पर वेट कितना है बीस, यहाँ कितना है सत्ताईस, तो यहाँ पे सात होगा, तभी तो सात प्लस बीस मिलकर सत्ताईस बनेगा कि नहीं बनेगा। तो यहां पर वेट कितने का हो गया सात का। अब पॉइंट बी पर वेट है सात, अब इसको मैं थोड़ा सा ऐसे ड्रॉ कर दूं, देखो यहां पर थोड़ा सा कि यहां पे पॉइंट बी है, यहां पे पॉइंट आपका एफ है, यहां पर वेट आपका सात है, यहां पर वेट कितना है आपका अड़तीस। अगर वेट का रेशियो ये है और बीच में पॉइंट ओ है तो वेट सात अनुपात आठ, तो इसका उल्टा अड़तीस अनुपात सात, ये दूरी आएगी कि नहीं आएगी। देखो ये वाली कि यहां पर वेट कितना था अड़तीस, तो ये डिस्टेंस कितनी हो जाएगी आपकी अड़तीस, और ये वाली जो डिस्टेंस है वो कितनी हो जाएगी सात, तो ऑप्शन कितना हो जाएगा अड़तीस अनुपात सात की आपका बी ओ अनुपात ओ एफ कितना हो जाएगा अड़तीस अनुपात सात। सीखा क्या आप लोगों ने? देखो आपने ज्योमेट्री के ऐसे ज़्यादा नहीं, लेकिन जो एसएससी लेवल तक के जितने भी क्वेश्चन आते हैं बहुत बार रिपीट होते हैं ऐसे क्वेश्चन। अगर आप रेगुलर मेथड से इस क्वेश्चन को सोल्व करोगे तो आपको इस क्वेश्चन में सिमिलरिटी, समरूपता अप्लाई करनी पड़ेगी। कैसे करनी पड़ेगी? यहाँ से आप लाइन ड्रॉ करोगे, सही है कि नहीं? जैसे ऐसे कुछ दिया हुआ है, समरूप त्रिभुज बनाओगे, समरूपता सिद्ध करोगे सिमिलरिटी, उसके बाद में क्वेश्चन सोल्व होगा। लेकिन यहाँ पे इस कॉन्सेप्ट में सही है आपका हर क्वेश्चन बहुत ही कम टाइम में, ये एक क्वेश्चन मैं आपके लिए छोड़ रहा हूँ, ठीक है, अच्छे से देख लो इसको और घर पे पूरा वीडियो <clears throat> एंड होने से पहले देखना पूरा और उसके बाद में इस क्वेश्चन को देखे एक बार ट्राई करना, सोल्व करना, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में बिल्कुल एक ऐसे ही नए और यूनिक कॉन्सेप्ट के साथ, सही है कि नहीं। पढ़ते रहो, हंसते रहो, मुस्कुराते रहो, सही है। इसी के साथ मैं बता दूं, अभिनव क्लासेज में सीईटी का नया बैच प्रारंभ हो चुका है भाई आज से ही, उसमें रजिस्ट्रेशन अभी आने वाले दस दिन तक स्टार्ट है, तो आप सभी सादर आमंत्रित हो। आपके जितने भी नॉन हैं उन सभी को कहो कि चलो एक अच्छा प्लेटफॉर्म है, अच्छी बातें हैं, अच्छी यूनिक चीज़ें हैं, अच्छी फैकल्टी है वहाँ पर। तो हमारे जो ऑफलाइन सॉरी ऑफलाइन बैच है जो सीईटी का स्टार्ट करा है हमने आज ही, और इसी के साथ ही ग्रेड सेकंड का भी बैच हमने स्टार्ट करा है, वो भी आप जल्दी से जल्दी ज्वाइन करो, सही है। या फिर अपने जो साथ वाले हैं, संबंधी है, उनको सजेस्ट करो। बहुत बहुत धन्यवाद, thank you. सही है कि नहीं, मिलते रहेंगे ऐसे ही बहुत ही अच्छे और यूनिक कॉन्सेप्ट के साथ।